Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे worksheet number thirty six for class six, subject social science है। और ये worksheet आपके लिए twenty fifth of November two thousand twenty one के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है उसमें हमारा टॉपिक रहेगा formation of Panchayati Raj and urban administration. पिछली worksheet में हमने पढ़ा था कि लोकल एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो कैसे होता है और उसके हमने टू कंपोनेंट्स पढ़े थे। एक हमने जो पंचायती राज था वो पढ़ा और दूसरा हमने अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में पढ़ा था। इस worksheet में जानेंगे कि पंचायती राज में कैसे इलेक्शन होता है, अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन में किस तरह से काउंसलर जो है वो इलेक्ट किए जाते हैं, मेयर कैसे इलेक्ट होता है, वो सब हम इस worksheet में पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए आज की worksheet में क्या दिया गया है। पंचायती राज। पंचायती राज क्या है? The Gram Sabha is a meeting of all adult anyone who is 18 years old or more and who has the right to vote is a member of the Gram Sabha. Gram Sabha क्या है? ग्राम सभा उन सभी व्यक्तियों की एक सभा है जो कि मान लीजिए कोई एक गांव है, हम साथ साथ एग्जाम्पल से समझेंगे। एक गांव है, अब जो ये विलेज है इसके अंदर जितने भी लोग हैं जो वोट देने का जिनको राइट है, जो 18 इयर्स से अबव हैं, ठीक है, और जिनका नाम वोटर लिस्ट में है, ठीक है बच्चों, तो वो सभी जो है ग्राम सभा के मेंबर हो जाएंगे। क्लियर? उनकी जो मीटिंग होती है उसको हम ग्राम सभा बोलते हैं। सभा का मतलब क्या है? इकट्ठे होना। तो जो भी लोग 18 साल से ऊपर है जिनको वोट देने का अधिकार है वो सभी ग्राम सभा के मेंबर होते हैं। So Gram Sabha is a meeting of all adult, चाहे वो लड़का है लड़की है, ठीक है, कोई भी है, who has the right to vote is a member of the Gram Sabha, who live in the area covered by a panchayat. कि जहाँ जैसे गांव के गांव में जो सरपंच को चुनना है तो उस गांव के अंडर जितने भी एडल्ट आते हैं, ठीक है, वो ग्राम सभा के मेंबर हो जाएंगे। Every village panchayat is divided into two into wards. हर एक जो विलेज पंचायत है उसको वार्ड्स में डिवाइड किया जाता है, that is the smaller area. तो हमने जैसे अभी एक गांव था तो इस जो विलेज है इसको हमने अलग अलग किस में हम डिवाइड कर देंगे, अलग अलग वार्ड्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। ये क्या हो गई, ये सारे वार्ड्स हो गए। तो one two three four five six और सेवन, तो एक विलेज को सेवन वार्ड्स में डिवाइड कर दिया। क्लियर?
और हर एक वार्ड का अपना जो है एक क्या होगा, रिप्रेजेंटेटिव होगा, जिसको हम वार्ड मेंबर कहेंगे या पंच कहेंगे। हर एक वार्ड का अपना क्या होगा, वार्ड मेंबर होगा। तो एक वार्ड से जैसे कि एक सीट पे अलग अलग लोग अपना रिप्रेजेंटेटिव चुनते हैं ना, कोई बीजेपी का होता है, कोई कांग्रेस का होता है, तो यहाँ पर इतना ज़्यादा लेवल नहीं होता है। यहाँ पर क्या है कि मान लीजिए एक वार्ड से ही जो है दो मेंबर जो है रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, अपनी इच्छा से लोग एक भी चुन लेते हैं। और अगर कोई इस तरह का कोई डिस्प्यूट हो तो अगर दो मेंबर हैं तो दोनों के लिए क्या की जाती है, इलेक्शन करवा दिया जाता है और फिर यहाँ से एक मेंबर को चुन लिया जाता है। तो ये ये क्या होंगे, ये वार्ड मेंबर होंगे जिनको पंच कहा जाता है। अब ये सारे जो पंच हैं, ठीक है, वार्ड मेंबर हैं, ये मिलकर और जो ग्राम सभा के जो मेंबर हैं, यानी जितने भी लोग वोट जो वोट दे सकते हैं, वो सभी मिलकर एक सरपंच का चुनाव करते हैं, सरपंच को इलेक्ट करते हैं, जो कि हेड होता है ग्राम सभा का। So all the members of the Gram Sabha also elect a sarpanch who is the panchayat president, जो कि पंचायत का मुखिया होता है, पंचायत का प्रेसिडेंट होता है। The ward panch and the sarpanch form the gram panchayat. जो वार्ड पंच हैं और जो सरपंच हैं वो ग्राम पंचायत फॉर्म करते हैं। The gram panchayat is elected for five years, और जो ये ग्राम पंचायत होती है ये पाँच साल के लिए होती है। पाँच साल के बाद दोबारा फिर से इलेक्शन करवा दिए जाते हैं। The gram panchayat has a secretary who is also the secretary of the Gram Sabha. Gram panchayat का एक जो है सेक्रेटरी होता है जो कि ग्राम सभा का भी सेक्रेटरी होता है, ठीक है। This person is not an elected person but is appointed by the government. और ये जो पर्सन होता है ये किसी इलेक्शन के थ्रू नहीं होता, ये पर्सन गवर्नमेंट का एम्प्लॉय होता है। जैसे गवर्नमेंट जॉब होती है, इसकी गवर्नमेंट जॉब होती है, गवर्नमेंट का एम्प्लॉय होता है। ऐसा नहीं है कि पाँच साल के बाद इसको भी हटा दिया जाएगा, ठीक है। तो ये जो भी सरपंच है, जो भी उसको ग्रांट मिलती है, जो भी पैसा मिलता है, वो कहाँ पर कैसे खर्च किया गया, उसकी जो बातचीत होती है वो सारा सेक्रेटरी देखता है। उसका एक कहते हैं ना रिटर्न रिकॉर्ड जो रखा जाता है, रिटर्न रिकॉर्ड रखने का काम सेक्रेटरी का होता है। The secretary is responsible for calling the meeting of the Gram Sabha. जो ग्राम सभा की मीटिंग्स बुलाई जाती हैं उनमें उनके लिए सेक्रेटरी रिस्पॉन्सिबल है। And gram panchayat and keeping a record of the proceedings, और जो रिकॉर्ड रखा जाता है वो सेक्रेटरी के द्वारा रखा जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन। तो अर्बन यानी जो शहरों में जो गवर्नमेंट चलती है वो किस तरह से चलती है। देखिए लोकल गवर्नमेंट जो होती है, the city is divided into different wards and ward councillor get elected. अब सिटी जो होता है, सिटी को भी अलग अलग जो वार्ड हैं उनमें बांट दिया जाता है। जैसे गांव में पंच होते थे, इसमें काउंसलर होते हैं। तो जो सिटी है उसको अलग अलग वार्ड में बांट दिया गया और हर एक वार्ड से एक वार्ड काउंसलर जो है वो इलेक्ट कर लिया जाएगा, वार्ड काउंसलर।
All adult living in ward, anyone who is 18 years old more, who has the right to vote and whose name is in the voter list, elect councillor. तो जो भी लोग जिनको वोट देने का अधिकार है, 18 साल से ऊपर हैं, वोटर लिस्ट में नाम है, तो वो लोग मिलकर अपने अपने वार्ड से वार्ड काउंसलर को का चुनाव कर लेते हैं। All the councillor together elect the mayor who is the head of the corporation. तो जितने भी काउंसलर होते हैं, ठीक है, वो सारे के सारे काउंसलर जो है इकट्ठे मिलकर मेयर का चुनाव करते हैं और जो मेयर होता है वो हेड होता है किसका, कॉरपोरेशन का। The councillor and the mayor together constitute the corporation corporation for five years. अब देखिए जो काउंसलर हैं और जो मेयर है वो इकट्ठे कॉरपोरेशन का कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, क्लियर, कॉरपोरेशन का गठन करते हैं पाँच साल के लिए। तो पाँच साल के लिए फिर उसके बाद फिर से इलेक्शन करा दिए जाते हैं और ये जो है चलता रहता है। The complicated decision that affect the entire city are taken by groups of councillor who form committees to decide and debate issues. अब ऐसे जब कॉम्प्लिकेटेड डिसीजन होते हैं जिससे कि पूरे शहर पर, पूरा जो टाउन है उसके ऊपर फ़र्क पड़ेगा, एंटायर सिटी पर इफेक्ट होगा, उसके लिए सारे के सारे काउंसलर कमेटी जो है करते हैं और मेयर के साथ मिलकर डिसीजन फाइनल किया जाता है और ठीक है आपस में डिबेट करके डिसीजन लिया जाता है। अब आपको यहाँ पर बहुत ही इजी टू क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनको हमने worksheets में ऑलरेडी हम समझ चुके हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, how is the election of gram panchayat held. Gram panchayat के इलेक्शन जो है वो कैसे कराए जाते हैं? तो अभी हमने पढ़ा every village panchayat is divided into wards. Village panchayat जो है वो वार्ड्स में डिवाइड की जाती है, that is smaller areas. Each ward elect a representative who is known as the ward member. और हर एक वार्ड से एक मेंबर चुना जाता है जिसको वार्ड मेंबर या पंच कहते हैं। All the members of the Gram Sabha also elect a sarpanch. जितने भी मेंबर होते हैं ग्राम सभा के वो सभी जो है सरपंच को इलेक्ट करते हैं, who is the panchayat president, जो कि पंचायत का प्रेसिडेंट होता है। The ward panch and the sarpanch form the gram panchayat. जो वार्ड पंच हैं और सरपंच है वो मिलकर ग्राम पंचायत जो है फॉर्म करते हैं। And the gram panchayat is elected for five years. और जो ग्राम पंचायत है वो पाँच साल के लिए चुनी जाती है। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है, how is the municipal corporation election conducted. Municipal corporation के इलेक्शन कैसे कराए जाते हैं? सो, इसमें क्या होता है, the city is divided into different wards and the ward councillors get elected. City को अलग अलग वार्ड्स में डिवाइड किया जाता है, वार्ड काउंसलर इलेक्ट किए जाते हैं। All the councillor together elect the mayor, mayor को इलेक्ट करते हैं, who is the head of the corporation, जो कि कॉरपोरेशन का हेड होता है। The councillor and the mayor together constitute the corporation for five years. जो काउंसलर हैं और मेयर है वो इकट्ठे फाइव ईयर्स के लिए कॉरपोरेशन का गठन करते हैं। तो यहाँ से आप इसका आंसर लिख देंगे। सो ये थी आपकी आज की Sst की worksheet. आई होप सभी स्टूडेंट्स को ये क्लियर है। फिर भी कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए।
शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, bye bye.